Hello students, study hack Mac channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं add and remove the program. मतलब अगर हमने किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है या ऐड करना है अपने कंप्यूटर सिस्टम पर या उसे रिमूव करना है, मतलब uninstall करना है, तो हमें कौन से स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा, आइए रीड करते हैं। This option is use to install and remove, मतलब uninstall program from the hard disk. अपनी जो हमारे कंप्यूटर की हार्ड डिस्क है उसके अंदर से अगर मुझे किसी भी प्रोग्राम को uninstall करना हो या इंस्टॉल करना हो तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस ऑप्शन का यूज़ करना पड़ेगा, ऐड एंड रिमूव प्रोग्राम का। Most of the new software program, मतलब आधे से ज़्यादा जितने भी हमारे पास सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स हैं, have there is a setup install command in the software step. तो जिस भी हम सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं मोस्टली उसी के अंदर उसकी इंस्ट्रक्शंस गिवन होती हैं कि इसको हमें कैसे रन करना है। However for removing the program, अगर हमें रिमूव करना है प्रोग्राम को तो हम क्या करेंगे, this option is widely used since you do not have to know are the file associated with the particular software. मतलब जब आपके पास कोई पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर है, अगर आपको उसका अब यूज़ नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, उसको uninstall कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो। It also removes the various entries for the software in a Windows configuration. ये क्या करेगा, विंडोज़ के कॉन्फ़िगरेशन में से उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को रिमूव या uninstall कर देगा। क्या स्टेप्स है हमारे पास अगर हम नए प्रोग्राम को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो to install a new program, किसी भी नए प्रोग्राम को इंस्टॉल करने के लिए using the add and remove program applet follow this steps. तो हमें इन स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा। सबसे हमारे channel study hack with Mahak को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। देन कमेंट करें। पहले हम कहाँ जाएंगे, स्टार्ट बटन पर। स्टार्ट बटन के बाद आपको control panel पर जाना है। control panel के बाद ऐड एंड रिमूव प्रोग्राम के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। आप क्लिक करोगे ऐड अ न्यू प्रोग्राम पर तो आपके पास क्या होगा, एक विंडो ओपन हो जाएगी जो इस तरीके से हमें शो हो रही है। अगर आप इसके लेफ्ट पैनल में देखो, आपके पास ऑप्शंस हैं इस डायलॉग बॉक्स में, कौन से कौन से ऑप्शंस हैं। चेंज और रिमूव द प्रोग्राम, अगर हमने किसी प्रोग्राम को चेंज करना है या उसे रिमूव करना है तब इस ऑप्शन पे क्लिक करो। नए हार्डवेयर को या सॉफ्टवेयर को अटैच करना है, ऐड द न्यू प्रोग्राम, नए सॉफ्टवेयर को अटैच करना है तो हम क्या करेंगे, न्यू प्रोग्राम पर क्लिक कर देंगे। ऐड या रिमूव विंडो द कंपोनेंट, किसी पर्टिकुलर विंडो पे किसी कंपोनेंट को अगर हमें रिमूव या ऐड करना है तब हम इस पर क्लिक करेंगे।
Setup program access and defaults, मतलब जो बाय डिफ़ॉल्ट फीचर्स है उनके अंदर अगर कुछ चेंजेस करने हैं तब हम किस पे क्लिक करेंगे, इस फोर्थ ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अभी हमें किस ऑप्शन पे क्लिक करना है, ऐड अ न्यू प्रोग्राम पर, क्योंकि हमने क्या करना है, एक नए सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है। तो हमारे पास ऑप्शन है यहाँ पर कि आपको क्या करना है, add a program for the C D ROM और फ्लॉपी डिस्क। सी डी रोम से करना है या फ्लॉपी डिस्क से। To add the program to the C D and floppy disk, C D and floppy. आप डायरेक्टली किस ऑप्शन पे क्लिक करोगे, C D and floppy option पे क्लिक करोगे, या फिर आप क्या कर सकते हो, विंडो अपडेट वाले ऑप्शन पे भी क्लिक कर सकते हो। हमें किस पे क्लिक करना है, सी डी एंड फ्लॉपी वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। वहाँ पर आपको इंस्टॉल करने का ऑप्शन मिलेगा, इंसर्ट कर दो। Then put the application program CD and floppy disk the appreciate drive and click on the next button. Install and message is disturbing the program to be installed. मतलब जो आपको डिस्क्रिप्शन में जो भी विंडोज़ मिल रही है, पॉपअप विंडोज़, डायरेक्टली आपको नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करना है। To continue the installation process finally click on the finish button. जैसे ही आपका प्रोसेस फिनिश हो जाएगा तो आपको फिनिश का ऑप्शन देगा और कैंसिल का ऑप्शन देगा, तो उसके अंदर से आपको किस पे क्लिक करना है, फिनिश वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट है हमारे पास ऑप्शन कि अगर मुझे किसी भी फाइल को या किसी भी प्रोग्राम को uninstall करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, to uninstall the existing program. Existing program को uninstall करने के लिए हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं। स्टार्ट बटन पर जाओ, control panel, then add and remove program पर जाओ, वहाँ पर change and remove program icon है आपके पास लेफ्ट पैनल में, उस पर क्लिक करो। आपके पास क्या होगा, एक लिस्ट शो होगी, उस लिस्ट में आपको क्या करना है, uninstall वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है जो आपको राइट साइड में दिखेगा स्क्रीन के। डायरेक्ट आप वहाँ से क्या कर सकते हो, उस पर्टिकुलर प्रोग्राम को सिलेक्ट कर सकते हो जिसको आपने क्या करना है, रिमूव करना है। जो आपको विंडो शो हो रही है, इस विंडो में आपके पास जितने भी आपके पास इंस्टॉल्ड प्रोग्राम्स होंगे वो आपको शो हो रहे होंगे। जिस भी प्रोग्राम को आप डिलीट करना चाहते हो डायरेक्टली उसको सिलेक्ट करो एंड then remove वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दो जो आपको यहाँ शो हो रहा है। रिमूव वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको वो क्या पूछेगा, वार्निंग मैसेज शो करेगा अबाउट द प्रोग्रामिंग या रिमूव द प्रोग्रामिंग। तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली येस पे क्लिक करना है, uninstallation स्टार्ट हो जाएगी। फाइनली आपको क्या करना है, फाइनल पर फिनिश पर क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास यूजिंग windows update. अगर मुझे विंडोज़ के अपडेट को यूज़ करना है तो मुझे क्या करना है, when you want to check the if there is a update for the driver, मतलब आपको ये चेक करना है कि किसी भी ड्राइवर के लिए किसी भी प्रोग्राम ड्राइवर के लिए अगर कोई आपको अपडेट्स दी हुई हैं पीछे विंडो एक्सप्लोरर वालों ने, तो आप उसको कैसे करोगे? You can look on the Microsoft web page to change its matter. To do this select the control panel, control panel पर जाओ, स्टार्ट मेन्यू, then window update का आपके पास ऑप्शन होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको क्या मिलेगा, एक डायलॉग बॉक्स मिलेगा। वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसी विंडो शो होगी जिसके अंदर आपके पास ऑप्शन है file, edit, view, favourite, tone, helps. Right side में अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको विंडो अपडेट का ऑप्शन दिख रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो क्या होगा, from here you out on follow the instruction that we are see on the follow page and Windows will show the updates available. यहाँ पर आप क्या देख सकते हो, अगर विंडोज़ की तरफ से किसी भी ड्राइवर के लिए कोई इंस्टॉल आ रहा है तो आप उसको क्या कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो। So you can choose the one of the, uh, wish to be install, मतलब जिसको भी आप इंस्टॉल करना चाहते हो उनमें से आप इंस्टॉल कर सकते हो, वरना अगर आप पुराने वर्जन को चलाना चाहते हो तो पुराना वर्जन भी आप यूज़ कर सकते हो। When a manufacturer detect follow on the driver, the manufacturer will usually cor-, uh, correct it and display the new version on the internet that the user can be download it. जिससे यूज़र इसको इजीली डाउनलोड कर सकता है, इसका यूज़र इंटरफेस इजी होता है। अगर हम देखते हैं, ये तो हुआ कि मैनुअली हमने जाकर अपडेट किया उस पर्टिकुलर फंक्शन को जिसे हम अपडेट करना चाहते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि वो ऑटोमेटिकली अपडेट होए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? अब ऑटोमेटिक अपडेट करने के लिए हमारे पास क्या है, एक नया ऑप्शन है ऑटोमेटिक अपडेट। इसके लिए आप क्या करोगे, the process of updating through the Windows update. Windows update को अगर आप प्रोसेस करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, to be a long bit, which is why the Microsoft has be created the automatic update option. ये तो है नहीं कि आप बार बार जाकर चेक करोगे कि किस पर्टिकुलर, अ, प्रोग्राम के लिए अपडेट आया हुआ है, तो आप उसको यही चाहोगे कि अगर हम ना भी क्लिक करें तो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाए एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद। तो आप क्या दे सकते हो, वहाँ टाइम सेट कर सकते हो कि इतने टाइम के बाद हमारा क्या हो, अपडेट परफॉर्म हो जाए। To the activate the automatic update window, automatic update window को अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है, स्टार्ट बटन पर जाना है, control panel डायरेक्टली आपको नीचे मिलेगा, windows update के नीचे ऑप्शन है आपके पास ऑटोमेटिक अपडेट आइकन। वहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके पास कुछ ऐसी विंडो ओपन हो जाएगी। विंडो में आपके पास क्या है, हेल्प प्रोटेक्ट योर पीसी का ऑप्शन है, देन ऑटोमेटिक अपडेट का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल रहा है। इसके अंदर से भी आप किसी भी चेक बॉक्स पे क्लिक करना चाहते हो, रीड करने के बाद क्या इसमें से आपको कोई फीचर चाहिए तो आप उस पर भी क्लिक कर सकते हो। Automatically download the recommended update for the my computer install with them. या तो हम ये कर सकते हैं एवरी डे थ्री पी एम पर ये हो जाए, वीक में भी कर सकते हैं हम, टू वीक में या फिर मंथ में कर सकते हैं, या पूरे ईयर में कर सकते हैं कि पूरे ईयर के लिए जो हमारे पास अपडेट आ रहा है वो अपडेट हो जाए।
ऑटोमेटिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then when you turn on the automatic update, window routinely check the Windows update on the website. तो विंडो क्या करेगा, डेली चेक करेगा कि किसी वेबसाइट पर या प्रोग्राम पर कोई नया अपडेट तो नहीं आया, अगर आया होगा तो उसकी हायर प्रायोरिटी क्या होगी, उसको अपडेट करना। कोई भी वायरसेस होंगे या थ्रेड्स हमें मिलेंगे सिक्योरिटी से रिलेटेड तो उसको भी वो क्या कर देगा, रिमूव कर देगा। This update will include the security update, critical update and the service packets depending on the setting you choose. जिस भी सेटिंग को आप चूज करोगे उसके अकॉर्डिंग आपको ये फंक्शंस मिलेंगे। Window automatically download and install the higher priority updates, मतलब जिसकी प्रायोरिटी बहुत हाई है कि उसके हम लोअर वर्जन को यूज़ नहीं कर सकते तो उसकी प्रायोरिटी बहुत ज़्यादा हाई है, इसलिए ऑपरेटिंग सिस्टम को पता है कि उसको कौन से अपडेट को कब अपडेट करना है, किस प्रोग्राम के लिए अपडेट को प्रायोरिटी देनी है। Notification you have to need the update become the available. अब देखो कोई भी नहीं चाहेगा कि उसको क्या करना पड़े, पर्टिकुलर मैनुअली जाकर अपडेट करना पड़े वन बाय वन प्रोग्राम्स को। सभी चाहते हैं कि अगर ऑटोमेटिकली काम हो रहा है तो उसको हम ऑटोमेटिक ऑप्शन को यूज़ करें। तो इसलिए हमें इंटरनेट एक्सप्लोरर ने या विंडोज़ ने हमें क्या प्रोवाइड कर रखा है, ऑटोमेटिक अपडेट का ऑप्शन प्रोवाइड करता है, जिसके अंदर हम रूटीन सेट कर सकते हैं कि हमें डेली का चाहिए अपडेट या फिर हमें मंथली चाहिए, वीकली चाहिए या ईयरली चाहिए। उसके साथ साथ हम टाइम भी सेट कर सकते हैं कि इतने टाइम के अंदर इसको हमें अपडेट चाहिए, इतने बजे हमें अपडेट चाहिए। तो ये था हमारा कुछ अपडेशन, ऑटोमेटिक अपडेट या विंडोज़ रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स थे हमने आज क्लियर किए। अगर इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी परेशानी आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपको उसका आंसर ज़रूर मिलेगा। Thanks for watching my video. हमारे channel study hack with Mahak को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। देन कमेंट करें।